Hello guys, आज मैं आपको ऐसी chess trick के बारे में बता हुगा जिसे खेल कर आप अपने opponent की रानी को शुरुआती के moves में capture कर लोगे जिसे देख कर आपका opponent पूरी तरीके से shocked हो जाएगा और resign करने पे मजबूर हो जाएगा तो चलिए शुरू करते है इस trick को tennishin gambit भी कहते है और यह आप white pieces से खेलोगे तो आपको यह खेलना तब है जब आपके e4 के response में black d5 चले इस opening को popularly scandinavian defense भी कहते है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे pawn पे attack हो रहा है लेकिन हम उसको defend नहीं करेगे हम अपना घोडा बाहर निकालेगे क्योंकि black को free में pawn मिल रहा है तो वो of course capture कर लेगा हमारे pawn को और हम उसकी pawn को attack करेगे knight to g5 चलते हुए और अपने pawn को बचाने के लिए black के पास कुछ options है पहला option यह है कि वो f5 चल के अपने pawn को defend करें लेकिन problem यह है उसकी king side open और यह से एक के बाद एक pawn दे रहे है लेकिन यह हमारे trap का part है जब वो pawn capture करेगा आपको recapture करना है अपने bishop से यहाँ पर black देखेगा कि आपका घुड़ा इतनी attacking position में है तो वो उसको भगाने ही कोईश करेगा और h6 चलेगा लेकिन अगले ही move में आप अपने opponent को बहुत बड़ा shock देने वाले हो और आप उसका F7 pawn capture कर लोगे इस move के साथ ही आप उसकी रानी पर भी attack कर रहे हो और उसके हाती पर भी attack कर रहे हो तो black के पास यहाँ पर कुछ option ही नहीं बचा है उसको अपने राजा से आपका घोडा capture करना ही पड़ेगा इसी के साथ black हमारे gambit में first चुका है क्या आपको winning move दिख रहा है इस position में winning move है bishop to g6 और इसी move के साथ आप black के king को check तो दे रहे हो लेकिन साथ में आप उसकी रानी पर भी attack कर रहे हो और असली shock तो black को तब लगेगा जब वो देखेगा कि वो अपनी रानी को protect भी नहीं कर सकता क्योंकि हमारा bishop पूरी diagonal को attack कर रहा है इसलिए उसके पास option नहीं उसे capture करना ही पड़ेगा bishop को जिसके बाद हम simply उसकी रानी को capture कर लेगे जिसके बाद black resign करने पर मजबूर हो जाएगा और अगर वो resign नहीं भी करता है तो भी हमारे पास sufficient advantage है और हम इस game को बहुत ही असानी से जीच जाएगे तो ये इधा tennition gambit अगर आपको ये chess trick पसंद आई तो वीडियो को like करो और ऐसी ही और chess tricks के लिए चैनल को subscribe करो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में